आ जाओ जी नीरज।
Jammu Parivartan देख रहे हैं आप। आपको बता दें कि पुलिस प्रशासन जो है वो लगातार चोरों पे शिकंजा कसता नज़र आ रहा है और आज जो है दो से तीन दिन पहले ही एक तरियाट में चोरी, एक डेढ़ महीना पहले ही तरियाट में चोरी होती है और पुलिस जो है वो जल्द से जल्द चोरों पे शिकंजा कसने की कोशिश करती है और कहीं ना कहीं जो है पुलिस इसमें कामयाब भी हो जाती है चोरों को पकड़ने में। इसी सब पे बातचीत करने के लिए एसपी नौशेरा अमित वर्मा जी हमारे साथ मौजूद हैं, इन्हीं से बातचीत करेंगे। सर, कितनी बड़ी कामयाबी जो है वो जम्मू कश्मीर पुलिस को और ख़ासकर नौशेरा पुलिस को मिली है?
बहुत बड़ी कामयाबी है जी। एक दिन में तेरह दुकानें एक रात में टूटना is a big incident और कितना प्रेशर पुलिस वाले या किसी भी एडमिनिस्ट्रेशन पे इस चीज़ का आ सकता है, मेरे ख्याल में आप समझ सकते हैं। हम इस इशू को लेके बड़े परेशान थे बड़ी देर से, क्योंकि जब तक ये चोर बाहर रहेंगे ये इस तरह के बड़े बड़े इंसिडेंट और करते रहेंगे। तो कोशिश यही रहती है कि इस तरह के इंसिडेंट चेक करने का एक ये भी तरीका रहता है कि जो इन चीज़ों को करते हैं वो पकड़े जाएं। एक तो वो भी जो भी उनके खिलाफ कार्रवाई कानूनी हो सकती है वो हो जाएगी, उसके साथ साथ this act as a deterrent, जो बाकी लोग इस तरह की प्लान कर रहे थे इस तरह की कार्रवाई करने का, तो उनको भी समझ आता है कि ऐसा नहीं है, कानून के हाथ लंबे हैं, कहीं ना कहीं हम पकड़े ही जाएंगे, इस पैसे से हम उतनी ज़्यादा कुछ भी नहीं कर सक पाएंगे।
सर, ये हम मान के चलें कि कहीं ना कहीं जिन चोरों ने ये चोरी की है उन्होंने ये ड्रग्स को लेकर चाहे किसी नशे में की है, क्या बताएंगे सर इसको लेकर?
देखिए, यहाँ तक मैंने पहले भी इस बारे में बात की कि कोई कनेक्शन अभी तक इन चोरों का विद ड्रग्स नहीं आया है। हैं सारे छोटे ही लड़के, बीस से बाईस साल की एज के, लेकिन अभी तक की इन्वेस्टिगेशन में सब ने अपनी रिक्वायरमेंट के लिए मौज मौज में चोरी कर ली है। उस तरह का कोई ड्रग एडिक्शन वाला ऐसा कोई इशू सामने नहीं आया।
सर, तेरह दुकानें लूटना कहीं ना कहीं एक बड़ी बात है। कितनी रिकवरी हो चुकी है और कितनी जो है दुकानदारों ने बताया कि कितनी चोरी हुई है, क्या बताएंगे?
जो तेरह दुकान, खैर वो तो बहुत बड़ी बात है तेरह दुकानें, लेकिन मैं आपकी जानकारी के लिए ये भी लाना चाहूँगा कि रिकवरी जितनी उन्होंने बताई है वो कहीं ना कहीं मैच नहीं कर रही है विद the description जिस हिसाब से उन्होंने चोरी बताई थी। तो वो स्टिल मैटर ऑफ इन्वेस्टिगेशन है। मैंने पहले भी बताया, तीन एक्यूज्ड पकड़े जा चुके हैं, जो दुकानों में से सामान है वो रिकवर हो गया है, जिनका सामान है उन्होंने उसे आइडेंटिफाई कर लिया है, उस चीज़ की पुष्टि कर दी है, लेकिन एक एक्यूज्ड अभी भी एट लार्ज है जो भाग गया है, जो हमारी कस्टडी में अभी नहीं आया है। हमारे एफर्ट्स हैं, हम जल्द से जल्द उसको पकड़ेंगे। उसको पकड़ने के बाद जो मिसिंग अमाउंट है वो सारा कनेक्ट हो जाएगा और इन्वेस्टिगेशन ये कंप्लीट हो जाएगी।
सर, इससे पहले भी काफ़ी चोरियां हो चुकी हैं और कुछ जो हैं वो बरामद हो चुकी हैं, जैसे कि सुंदरबनी बैंक का एक इशू हुआ था, चोरी हुई थी, वो भी आपने जल्द पकड़ ली। और भी कई ऐसी चोरियां हैं जो अभी तक नहीं बरामद हो पाई। किस तरीके से पुलिस प्रशासन जो है चोरियों को लेकर तैयार है?
देखें, मैंने पहले भी इस चीज़ के लिए बताया, हम बहुत ही सीरियसली इस चीज़ को लेते हैं। कहीं ना कहीं ये हमारी कॉम्पिटेंस पे सवालिया निशान रहता है चोरी का केस।
कोशिश है, कर रहे हैं। कुछ एक इंसिडेंट है जो नहीं सॉल्व हुए, बट मैक्सिमम सॉल्व हो चुके हैं। कुछ एक नहीं सॉल्व हुए हैं, उनके भी एफर्ट्स चल रहे हैं। मैं आपसे भी रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपके पास कोई इस तरह की इन्फॉर्मेशन या कोई ऐसी चीज़ आए जिसमें आप हमारी जिसमें हमारे इन्वेस्टिगेशन को कोई नई डायरेक्शन मिल सके, तो काइंडली आप भी बताइए और हम बाकी केसेस को भी जल्द से जल्द सॉल्व कर देंगे।
जिस तरीके से सर बाज़ार है, वहाँ पे व्यापार मंडल बनाए गए हैं, व्यापार मंडल के प्रेसिडेंट हैं, कुछ भी हैं, मतलब ओहदे दिए गए हैं, उनको किस तरीके से मैसेज देंगे कि क्या किस तरीके से वो पुलिस की हेल्प कर पाए?
देखें, जिस तरह से इकोनॉमिक एक्टिविटी बढ़ जाती है, शॉप्स ज़्यादा आ जाती हैं, तो एरिया बड़ा हो जाता है, लेकिन कहीं ना कहीं चोरियों के हिसाब से वो फ्रेजाइल भी हो जाता है, चोरी होने का इंसिडेंट हो भी सकता है। गश्त हमने रखी हुई है, गश्त हम करते हैं, बट कहीं ना कहीं मैं सबसे रिक्वेस्ट करूंगा कि व्यापार मंडल, जहाँ जहाँ बड़े बड़े व्यापार मंडल हैं, जो भी उन्होंने अपनी ऑर्गेनाइजेशंस बनाई हैं, वो लोग थोड़ा अपना एक इवनिंग वॉचमैन लगाएं और उसके साथ साथ अपनी बड़ी बड़ी शॉप्स में थोड़ा सीसीटीवी कैमरे का भी इस्तेमाल करें, इससे भी एक डेटरेंस रहता है।
सर, इस प्रकार से पहले भी काफ़ी चोरियां हो चुकी हैं और पुलिस ने चोरियों को लेकर काफ़ी कंट्रोल कर लिया गया है। जिस प्रकार से लंबेड़ी में कुछ चोरियां हुई थी, वो बाद में पकड़ी भी गई और कुछ जो है वो रह गई हैं। अब पुलिस जो है इसको लेकर कितना तैयार है, कितने रेडी है?
देखें, पिछले डेढ़ महीने में, ये डेढ़ महीना पहले ये चोरी हुई थी, पकड़ी जा चुकी है। उसके बाद एक चोरी हुई नौशहरा में, वो भी पकड़ी जा चुकी है, और कालाकोट में वो भी पकड़ी जा चुकी है, जिसमें से इन दो, इन तीनों एक्यूज़ में से दो एक्यूज़ कालाकोट वाली चोरी में भी इन्वॉल्व थे। जो बची हुई चोरियां उसमें हमारा एफर्ट चल रहा है और मुझे उम्मीद है कि कमिंग डेज़ में हम उसमें भी आपको एक नई प्रेस कॉन्फ्रेंस करके उसके बारे में भी इतला देंगे।
सर, एक छोटा सा क्वेश्चन है कि सर, ड्रग्स को लेकर और चोरियों को लेकर कई लोगों को इस बारे में पता होता है, खासकर ड्रग्स को लेकर कई लोग जो है इस बारे में जानते होते हैं कि कौन ड्रग्स ले रहा है, कौन कहाँ से ले रहा है। क्या किस प्रकार से मैसेज देंगे जनता को कि इस चीज़ के बारे में पुलिस को कैसे इतला किया जाए?
देखें, मैंने पहले भी आपसे ये कहा कि, और मैं आज भी आपके माध्यम से सबको कहना चाहूँगा, आप हमारे आंख और कान बने। हर जगह पुलिस वाला नहीं हो सकता, लेकिन आप हर जगह हैं। अगर कोई भी ऐसी चीज़ रिलेटेड टू ड्रग्स एंड आपकी नज़र में या कोई इन्फॉर्मेशन में आती है, प्लीज़ चाहे पर्सनली मिल के बताएं, चाहे फ़ोन करके बताएं। किसी तरह की भी कोई हरासमेंट किसी के साथ नहीं होगी और मुझे लगता है आपकी मदद से हम कुछ क्रिमिनल्स को पकड़ सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you sir. ये थे एसपी नौशेरा अमित वर्मा जी। इन्होंने खास बातचीत में यही बताया कि अब जो है चोरियां होना कम होंगी और जितनी भी चोरियां हुई हैं उन पे जितना भी सामान जो है वो निकला है उसको पूरा करने की कोशिश की जाएगी और कहीं ना कहीं जो पुलिस है वो अब तैयार हो चुकी है और चोरों को जो है अब पकड़ने में कहीं ना कहीं पुलिस जो है अब निकल चुकी है। इसी प्रकार से आप लोग जुड़े रहिए Jammu Parivartan के साथ, मेरे कैमरामैन अजय चौधरी के साथ।